Hello friends, welcome back to SONALI'S KITCHEN. आशा करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ नोटे साग भाजी की recipe, यानी कि अमरंथ फ्राई की recipe. अमरंथ दो टाइप का होता है, एक ग्रीन कलर का और एक रेड कलर का। इस गर्मी में ये जो ग्रीन कलर का अमरंथ है ना, बहुत ही अच्छा मिलता है और खाना भी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। हिंदी में इसे चौलाई बोला जाता है। तो बंगाल में इसे बहुत ही नॉर्मल तरीके से फ्राई किया जाता है और राइस के साथ खाया जाता है। आप लोग इसे roti के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए ये जो अमरंथ है ऐसे दिखता है और इसे चॉप करना भी बहुत आसान है। रूट के तरफ से थोड़ा सा कट करके अलग कर दीजिएगा और अगर किसी पत्ते में कीड़ा छेद कर दिया हो तो उस पत्ते को अलग करके बाकी का ऐसे फाइनली चॉप कर लेना है। ऐसे फाइनली चॉप करने से बहुत ही जल्दी ये कुक हो जाता है। इसे अच्छे से धो लेना है पाँच छः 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 बार ऐसे ही टोकरी में या फिर किसी स्टेनर में रख के आप लोग अच्छे से धो लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई में ले लिया है सरसों का तेल। मैं सरसों के तेल में कर रही हूँ, आप लोग रिफाइंड ऑयल में भी कुक कर सकते हो। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर फ्लेम को लो करके यहाँ पे मैं बड़ी फ्राई कर रही हूँ। ये दाल की बड़ी है, इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है लाइट ब्राउन कलर करके। फ्लेम को लो कर दीजिएगा, नहीं तो ये बहुत ही जल्दी जल जाता है। तो इसे अलग से निकल के रख देना है, इसे मैं बाद में यूज़ करूँगी। अभी उसी ऑयल में मैंने और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दिया है और फिर इसमें ऐड कर दिया है चॉप किया हुआ गार्लिक और सूखी लाल मिर्च। लाल मिर्च को तोड़ के डालिएगा और थोड़ा सा चलाने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है चॉप किया हुआ जो साग है वो। साग धोने के बाद इसे स्ट्रेनर में कुछ देर रख दीजिएगा ताकि इसका जो पानी है पूरा ड्रेन आउट हो जाए, नहीं तो इसमें से बहुत सारा पानी निकलता है और पानी सूखने में बहुत टाइम लग जाएगा। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है नमक और हल्दी। नमक हल्दी बहुत सावधानी से डालिएगा क्योंकि जब आप कट करोगे तो लगेगा बहुत सारा साग है, लेकिन जब ये कुक हो जाएगा ये कम हो जाता है कुक होने के बाद, तो नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा साग में। तो नमक और हल्दी बहुत ही कम ऐड कीजिएगा। हल्दी ज़्यादा ऐड करने से इसका जो ग्रीन कलर है वो बरकरार नहीं रहेगा। और यहाँ पे देखिए ये जो बड़ी मैंने फ्राई करके रखी थी वो मैं क्रश कर रही हूँ। ये बड़ी फ्राई करने के बाद बहुत ही क्रिस्पी हो जाता है, तो बहुत ही आसानी से ये क्रश हो जाता है। तो देखिए बीच-बीच में ये जो साग है इसे भी चला लेना है। देखिए साग में से बहुत सारा पानी निकलता है, तो देखिए तो ये जो पानी है पूरा सुखा लेना है। साग ऑलमोस्ट कुक हो गया है, तो बाकी है सिर्फ ये जो पानी सुखाना। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा शक्कर, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा खसखस के दाने और ये जो क्रश किया हुआ बड़ी थोड़ा सा ऐड किया है और बाकी बाद में ऐड करूँगी। अभी हाई फ्लेम में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और पानी सुखा लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो जो पानी था वो पूरा सूख गया है और हमारा जो saag bhaji है वो रेडी हो गया है। हमने गैस ऑफ कर दिया है और थोड़ा सा इसे चला लेंगे। तो देख सकते हो ये यहाँ पे जो साग है फ्राई हो गया है अच्छे से और इसमें जो पानी था वो भी सूख गया है। तो रेडी हो गया है हमारा अमरंथ फ्राई यानी कि नोटे saag bhaji. तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान सा एक रेसिपी है, झटपट बन जाता है, हर कोई इसे बना सकते हैं। इसे राइस और रोटी के साथ आप लोग खा सकते हो और इस गर्मी में ये जो साग है खाना बहुत ही अच्छा होता है। मेरे चैनल में और भी बहुत सारे रेसिपीज़ हैं, आप लोग चैनल विजिट करके देख सकते हो। आई होप आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। रेसिपीज़ पसंद आए तो please do like, share, comment and subscribe my channel. और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर एक नए रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है साग और ऊपर से थोड़ा सा बाकी जो मैंने बड़ी बचा के रखी थी वो ऊपर से स्प्रिंकल कर दूंगी। ये बड़ी इस साग में बहुत ही एक अच्छा सा क्रंच ऐड करता है।
आप लोग भी ज़रूर ऐड कीजिएगा और रेसिपी ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करिए और मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए खुश रहिए, सेफ रहिए।